पाकिस्तानी हुकूमत की नींद अब तूट गई है उसने बुदवार को एक ऐसा नाटक रचा जस पर विश्वास तो क्या ही किया जाए लेकिन हसी ज़रूर आ सकती है जी हाँ आपको बता दे पूरे बाला कोट में एर स्ट्राइक के 33 दिन बाद पाकिस्तान ने अंतराश्ट्रे मीडिया को घटना स्थल पर लेकर गई लेकिन उमीद के मताबिक वहाँ पाकिस्तान ने बाला कोट में सब को छेपाने के लिए जूटे तथे पेश किये और फेक नेरिटिव भुनाने की कोशिश की बदबार को पाकिस्तानी सरकार ने विदेशी मीडिया और कुछ राजनाइकों को उस जगे का दोरा करवाया जहां भारत ने एर स्ट्राइक की थी वहाँ गया मीडिया पत्रकारों के अनुसार वो इलाका रिहाईसी इलाकों से काफी दूर था और वहाँ तक पहुँचने के लिए डेड़ घंटे तक पैदल चलना पड़ा अब अगर पाकिस्तान सच में विदेशी मीडिया को बालाकोट एर स्ट्राइक के सच्चाई दिखाना चाहता था तो उसे विदेशी मीडिया को घटना स्थल तक का निरक्षन करने का मौका तो देना ही चाहिए था लेकिन यहाँ निरेक्षन तो दूर पाकिस्तान के मिलिटरी हर जगे पत्रकारों की निगरानी कर रही थी वैसे सच में कहें तो जासूसी कर रही थी जब भी कोई पत्रकार स्थानी लोगों से सवाल पूछने की कोशिश करता पाकिस्तान के मिलिटरी उन्हें वो सवाल पूछने ही नहीं दे रही थी वो बस ये कहते हुए सुनाई दिये जल्दी करें जादा लंबी बात ना करें अब ये सारी बातें एक ही और इशारा करती हैं कि हो ना हो पाकिस्तान कुछ न कुछ छेपाने की कोशिश कर रहा था सिर्फ इतना ही नहीं वो मीडिया के काम में भी अडंगे डाल रहा था बता दे भारती वायु सिना ने एक कई बार दावा किया है कि उन्हेंने बाला कोट में जैश के कई आतंक वादियों का सफाय किया था लेकिन पाकिस्तान इस बात को मानने से इंकार करता रहा है पाकिस्तान के मदाबिक भारत ने एक मदरसे पर हमला किया था और वो निशाना भी चूप गया वैसे हरानी की बात तो ये है अब पाकिस्तान को ऐसा लगता है कि बाला कोट इस स्ट्राइक में उसका कोई नुकसान हुआ ही नहीं तो उसने पत्रकारों को घटना स्थल पर ले जाने में इतनी देरी क्यों की यही सवाल जब वहां के गय पत्रकारों ने पूछा तो पाकिस्तान के पास कोई जवाब नहीं था पहले पाकिस्तान बाला कोट हमले के अगले दिन ही पत्रकारों को घटना इस स्थल पर ले जाने वाला था लेकिन खराब मौसम का हवाला दे कर उसने टाल दिया अब सच में मौसम खराब था या पाकिस्तान की नियत ये तो वही जाने लेकिन भारत ने तो बाला कोट ऐस्ट्राइक के भुखता सबूत पेश किये हैं जिसे पाकिस्तान नहीं ठुक रा सकता पाकिस्तान सिर्फ जूट बोल सकता है ब्यूरे रिपोर्ट बारत तक